जैपुर में बगरू स्तित महिंद्रा सेच से संचालित नीजी कमपनियों की लापरवाही एक बर फिर से सामने आई है बताने की कमपनियों से निकलने वाला सफेद पाउडर महिंद्रा सेच के आसपा सडकों पर इस कदर बिखरा पड़ा है कि आने जाने वालों लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है क्यामिकल युक्त सफेद पाउडर लोगों के लिए अभिशाब बनता जा रहा है लोगों ने बताया कि पाउडर से खुजलाहट, उल्टी और बेचनी की समस्या हो रही है ऐसे में परिशासन को कई बार इस समस्या से अवगद भी करा जा चुका है लेकिन अभी तक समस्या जस्की तस है, जिसके चलते लोगों में गुस्सा व्यापत है जिस जगह में खड़ा हूँ, ये कोई बरब की सिलाए नहीं है ना ही ये कोई उत्राकंड का छेतर है ये चेतर है राजदानी जेपुर के महिंद्रा सीज का जिहां वो महिंद्रा सीज जहां जिसको विक्सित करने के लिए राजजिवे केंदर सरकार लगातार परियासरत है लेकिन कमपनियों की और ठेकादारों की मरजी के कारण आप देख सकते है कि जो मुख्य सडक है इस मुख्य सडक पर भी पाउडर बिचा दिया गया है यानि इस चेतर की एसी कोई भी सडक सुरक्षित नहीं है जहां पर ये पाउडर डाला हुआ ना हो पाउडर की बाद करें ये केमिकल से युक्त पाउडर है इस पाउडर को गाएं भी खा रही है एक तरफ लंपी वाइरस का कहर पूरे राजस्तान और देश बर में कहर बरसा रहा है उसे तोर जो ये सपेद पाउडर केमिकल युक्त पाउडर सडकों पर डाला जा रहा है इनके साथ में प्लास्टिक की थेलियां भी डाली जा रही है जिसे आए दिन यहाँ पर गोवंसों की मरत्य हो रही है परसासनिक अदिकारी और महिंद्रा सेज के जो अदिकारी है वो आख मूलकर बैटे हैं और मुख्य मार्ग जिस जगर में खड़ा हूँ यह वो मार्ग है जहाँ पर ऐसे महिंद्रा सेज में एंट्री करते हैं मौवाना मंडी की ओर से आते हैं संगनेर एरपोर्ट की ओर से आते हैं यहाँ पर परसासनिक अदिकारी भी निकलते हैं लेकिन अभी तक किसी भी परसासमे का दिकारी और जन परतिनिदी का इस तरफ ध्यान नहीं दिया गया अगर यही हालात रहे तो आने वाले समय में एक भी सड़क सुरक्षित नहीं रहेगी और हर जगे आपको इसी परकार के पाउडर का जो धेहर है वो दिखाई देगा सहयोगी कैमरा परसन के साथ में उमपरका सोधरी एवन टीवी जेपू